Friends, आप सब का स्वागत है, आप सब के अपने चैनल दाइगली शटाप Friends, जैसा कि पहले बताए गया था कि daily class schedule में हम आप से share करेंगे वो सारे grammar के topics और वो सारी important chapters जो आपके किसी भी competitive exam में पुछे जा सकते हैं तो उसी सिलसले में जो आज फर्स chapter में start कर रहें आपके लिए वो है noun कैसे noun से questions आते हैं, कैसे error की questions आते हैं, कैसे noun का एक work के साथ argument होता ये सावी चीज़ें detail में आप से discuss करेंगे यहांबर Friends, start करते हैं आपका chapter noun Noun, जैसा कि आप जानते हैं, कि ना तो किसी competition इसकी definition पूछी आती है और ना ही इसकी type जो कि इसने पहले पढ़े गूई, सब जानते हैं कि noun क्या है, क्या इसका use है But, आपका किसी भी competition में जो पूछा जाता है, वो ये है कि अगर noun है कोई word, तो उसको कैसी word के साथ रखा जाया है सबसे noun में अगेले कोई error नहीं है Noun किस word के साथ कहां पर रखी जाया है ये चीज आप से पूछी आदे है या जो भी जैसे भी word के साथ पूछ किया गया है तो क्या वो grammatingly correct है वो आप कैसे जान पाएंगे वो आपको बताते है Simply noun आप जानते है noun is the name of a person, place, or thing, or idea किसी रिवेक्त रिवस को इस्थान या विचार के अगर कोई नाम दे दिया जाए तो आपका noun यानि संग्या बन जानते है शेखते हैं कि noun जो है आप सबसे पहले noun समझने से पहले एक चीज़ यहां पर डाउन कर ली देगा और उसको समझ देगा कि कहीं पर ही अगर कोई singular subject आया है तो उसके साथ verb जो है वो singular ही आती है singular verb में आपने हर्भी में देखा हूँआ is होता है, is होता है, is होता है, is singular है, our plural है, is होता है, होता है, is singular है, है, plural है या present indefinite tense में main verb में main verb हीट है अगर उसमें s य e s लगा होता है ऐसे he goes क्योंकि he singular है they go क्योंकि they plural है तो verb को similar या plural दो तरीके से लिखा जा सकता है especially सिर्फ helping verbs को और एक जगा main verb को सिर्फ present indefinite tense तो अगर कोई subject similar है तो उसके साथ जो verb आएगी, वो भी singular है दूसरी चीज़ कि अगर कोई subject आपका plural है तो उसके साथ जो verb आएगी वो plural है ये एक बहुत basic चीज़ है आप सब जानते भी होगी इसके बारे में ये यहाँ remind करा दिया गया है क्योंकि आगे जो अब ही हम noun के बारे में classification देखेंगे वो इससे relate करता है कि क्यों हम ये जान रहे हैं कि कौन सी noun singular होती, कौन सी plural होती, वो इसके जान रहे हैं क्योंकि अगर singular subject के रूप में कोई singular noun आती है तो उसके जाए singular भाव आती है और plural subject की तरह कोई noun यूज हो तो उसके साथ जूर करता है बेसिक आप करूल CCB subject work equipment के लिए अब देखते हैं कि noun को कितने parts में divide होती है आप सब जानते होंगे, सबने पड़े भी होंगे कि शायद five types होते है noun के बट ऐसा नहीं, जो five types है हो kinds है कोई भी part of the speech, classes classes और kinds में divide होता है classes यानी work कि आम तोर पर दो, तीन या चार classes में चीज़े divide होती है बाग की जितने भी classों का division होता है, वो kinds में simply आप ये जाने कि noun को basically दो classes में divide किया गया है first है countable nouns और second है आपका uncountable nouns ये classification है नाउन का दो parts में countable यानी गिने जा सकने वाले और uncountable यानी ना गिने जा सकने वाले जो five kinds आपने पढ़े हैं वो सब इसके अंदर आपने पहले हम देखते हैं इसमें भी चीजें हम count नहीं कर सकते है one two three में केवल उनका वजन कर सकते हैं या देख सकते हैं या वो uncountable मानी जाती है आप देखते हैं कि countable और uncountable होने के क्या यहां पर effect पढ़ता है अगर कोई नहीं आपका countable है तो वो similar भी हो सकता है और plural क्यों क्योंकि जिसको भी हम one two three में गिन सकते हैं वो एक भी हो सकता है और एक से साथा भी यानि जैसे boy similar नहीं countable नहीं boys plural नहीं लेकिन है अभी भी countable जिन nouns को गिन सकते हैं उनका plural भी बन सकता है तो countable nouns similar भी हो सकता है आपका और plural अब आते हैं uncountable noun पे uncountable noun किवल एक ही form में लिखा जाता है singular reason जैसे sugar one two three में तो नहीं गिन सकते उसे tall सकते हैं sugar ही लिखा जाता है कभी sugars नहीं लिखा जाता चाहिए वो कम sugar हो चाहिए ज्यादा sugar या कोई भी ऐसी चीज milk, wings कभी नहीं लिखा जाता है उसका plural ही बनता क्यों क्योंकि वो एक uncountable noun तो यहां पर यह पता चला कि कोई भी ऐसा noun जिसे आप one two three में नहीं गिन सकते जो uncountable की category में आता है वो हमेशा एक ही form में लिखा जाता है singular उसका कभी plural ही बनता means उसमें कभी s या es नहीं लखता है तो यहां से क्या पता चला कि अगर countable noun है तो singular plural होता है यानि उसके साथ singular verb या plural verb आ सकती है बट अगर कोई noun uncountable है तो चुकि वो हमेशा similar में ही लिखा जाता है इसलिए उसके साथ जो verb होगी हमेशा कैसी होगी हमेशा similar ही होगी एक चीज अंदर यह बना चलगी आइए देखते हैं एक दूसरा point countable uncountable के बारे में आपने एक चीज बढ़ी होगी articles a, an, or the जो की determiners पर यह type होते हैं अब the तो फिलाल उसको definite बनाता है उसकी अलग चीज है a, an का meaning क्या होता है आप सब जानते होंगे की a या an का meaning होता है तो अगर बात करें an कहां लगता है वो अलग चीज है लेकिन a या an दोनों कैसे noun के पहले लग सकते हैं हमने कहा की countable से पहले a या an लग सकता है अगर वो a boy, a pen क्यों? क्योंकि जिसे हम गिन सकते हैं उसे हम एक बोल सकते हैं और एक बोलने के लिए उससे पहले अरिकल a an भी लगा है जा सकता है बड़ चुकि uncomfortable noun लिखा जरूर singular form में जाता है बड़ इसको गिना तो नहीं जा सकता है इसे milk आ milk आ sugar नहीं उससे पहले generally आपका उससे पहले जहां जरूरी हो an आ सकता है एक के अर्थी लेकिन जो noun ही uncountable है उससे पहले कभी an भी नहीं लिखा जा सकता यह भी आप के error पूछा जाता है दो चीजें आपने जानी कि uncountable noun के कभी plural नहीं बनता और नहीं इससे पहले कभी an लिखा जाता है यह आप देखते हैं कि जो इसके five types हैं five types आपने nouns के पढ़े हैं common noun material noun तो उनमें से cons हैं जो countable में आते हैं और cons हैं जो uncountable में आते हैं friends पहले अगर बात करें countable भी तो हम जैसे noun का पहला type उठाते हैं common noun जैसे हिंदी में अपने जाती वाचे के नाम से बढ़ा होगा common noun का एक example जैसे boy, girl city common noun जो किसी चीज की तरफ इशारा करें किसी चीज के नाम की बात ना करें man, man, woman यह सब common noun जो सब के लिए common तो हम बात करते हैं कि जैसे boy हो गया, city हो गया, college हो गया, क्या इनका plural बनता है city एक से जापा हो तो cities हो जाएगा man का plural men बनता boy का plural boys बनता college का colleges, यानि हर common noun का plural बन सकता है तो चुकि plural बन सकता है इसलिए वो countable और इन सब को में एक दो तीन में count भी कर सकते हैं इसलिए जो भी आपका common nouns होते हैं वो सारे countable होते हैं मतलब इसका यह है कि वो singular form में भी use होता है और जरूरत पढ़ने पर वो plural form में भी use होता है common nouns दूसरी चीज़ आती है दूसरा noun जैसे हम देखें proper noun proper noun क्या होता है जैसे अब इनने का city तो वो common noun बट अगर किसी city का नाम एरे ऐसा लग ना हो तैज़ा बाद अलहा बाद तो यह जब भी किसी चीज़ का नाम आता है तो वो proper नाम बन जाए अब बात करते हैं कि proper noun countable में आएगा कि uncountable means इसका plural बनता है यह के नहीं बनता तो by का plural बनता है by मैं का plural बनता है नहीं बट अगर कोई नाम है by का mean Rahul तो कई लोग Rahul की नाम से हैं तो उसका plural Rahul तो नहीं बन जाएगा means simply यह है कि कि नाम का कभी plural नहीं बन था इस वजे से वो नाम चाहे एक ही चीज का क्यों नामों लेकिन प्रॉपर नाम का अंकाउंटेवल में आता है योकि नामों का प्लूरल बनता ही नहीं किसी भी नाम के आगी आपने के ऐस लगा नहीं देखा होगा और अगर ऐस लगा भी है जैसे कुछ पोईट्स हैं आपके चाहल्स डिकेंस तो उसमें उनके नाम में इंक्लूड है नाम का प्लूरल नहीं बनाया यह तीसरा नाम देखते हैं मैटेरियल नाम हिंदी में पता कि आप मैटेरियल करने क्या है तो देखा होगा कि आपने कभी लूरल सिलवर का कई सिलवर्स, गोल्ड का गोल्ड या वूड का वुड्स नहीं हालकि वूड्स और आइरेंस के वर्ड होते ही पड़ उनके मीनिंग अगर होते हैं तो किसी भी मैटेरियल लाउन को एक दो ती तो सारे material noun आपके आप देगी uncountable noun means कोई material noun अगर होगा तो uncountable माना जाएगा और वो मिश्छा सिल्फ ओम में लिखा जाएगा और उसके बाद जो पाप आएगी वो भी सिल्फ दो आप बात करते हैं तीन noun आपने यहां पर देखे आप बात करते हैं चौथे noun abstract noun भाव बात जाएगा abstract noun is a noun एक ऐसा noun जो सिर्फ feelings और ideas की बात करता हैं मतलब ऐसी चीजों का नाम जिने हम देख नहीं सकते touch नहीं कर सकते सिर्फ उनके बारे बात कर सकते हैं और उनको feel कर सकते means जैसे love, kindness, sympathy इस सारी feelings और emotions यह सब भी noun में आता है abstract noun तो क्या आपने कभी इनका plural देखा होगा love का loves, sympathies, kindnesses नहीं इस feelings आपके हमेशा uncountable होती हैं इनका कभी plural नहीं बनता इसलिए सारे abstract noun नापके uncountable में ही आपते हैं यानि किसी भी feeling का किसी भी abstract noun के कभी plural नहीं बनता means उसमें last means यह यह नहीं लगता और उसके साथ कभी भी आपकी plural word नहीं आएगी किसी समूह को या group को अगर एक नाम दे दिया जाए तो उसे बोला जाता है collective अब बात करते ही का group जैसे class class a group of students या fleet fleet का मतलब होता है group of cars कारों का कार्मा या line निकलती है उन गारों के समूह को गाडियों के समूह को fleet बोला जाए या bunch, bunch means होता है bunch of bananas, bunch of flowers, bunch of keys क्या इनका plural बनता है? bunch का bunches, fleet का pleats या class का classes बिल्कुल बनता है अगर एक group है, एक class है तो उसका plural नहीं बनेगा लेकिन किसी चीज के group अगर एक से जावाब होना है तो bunch का bunches, fleet का pleats, class का classes बनता है यानि हर एक collective noun का plural बन सकता है इस बज़े से आपके सारे collective noun की countable में आते हैं यानि अगर एक group है, तो similar form में अगर एक से जादा है तो plural form में और similar तो similar बन, plural की तरह है तो plural तो आपने देखा कि यह जो पांच noun हम पढ़ रहे थे इसमें से तीन आगए आपके uncountable में जो की मिशा similar होते हैं, जो हम गिन नहीं सकते और दो आगए आपके countable में जो की ज़ुरब पढ़ने पर plural भी बन सकते हैं, क्यों की हम यह गिन सकते हैं classification के यह use है कि अगर इन में से कोई noun कभी आए तो क्या error बुशी आ सकती है इन में S या इस नहीं लगेगा अगर लगा है तो गलत है दूसरी चीज़ इनके साथ कभी plural verb नहीं आएगी कोई तब plural बनता ही नहीं तो अगर इनके साथ कभी plural verb नहीं गई है तो वो भी गलत है क्योंकि इन सारे nouns के साथ जाए वो proper हो जाए हमेशा similar verb ही आएगी क्यों? क्योंकि यह uncountable दूसरी चीज़ common nouns और collective nouns जरूरत बढ़ने पर plural भी बन सकते हैं या इन में S E I S लग सकता है और जब इन में S E I S लगेगा तब इनके साथ plural verb भाएगी क्योंकि आपने पहले ही वो चीज़ पर basic rule देखा हुआ है कि singular subject के साथ singular verb और plural subject के साथ plural तो यह दहर noun का classification noun दो पार्ट्स नहीं वो कि आपके लिए काफी helpful हो अब यहाँ हमने noun का classification तो देख लिया और उसके बढ़न basic चीज़ें भी जाना है आप देखते हैं कि कौन-कौन से special rules हैं या कौन-कौन से questions हैं जो आपके पूशे रहते हैं देखते हैं पर इस एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा SSE में या किसी भी exam में maximum आपके rules कम पूशे जाते हैं जो rules के exception होते आप अबाद वह जादा पूशे जाते हैं कि जहां normal rules ना बहुत होंके कुछ अलग rules follow होते हैं तो जादा तर chapters के आप बहुत जाते हैं हलाकि basic rule भी बहुत जाते हैं या कि exception आप खद्यान से बढ़िएगा कुछ जाते हैं जैसे कि noun को आपके जो मैं पहला यूज जो बताऊं तो exceptional case ही है कैसे अभी आपने पढ़ा किसी भी common noun का plural बन सकता है first rule noun का कहता है वो common nouns ऐसे common nouns की बारे में बात करता है जो कभी plural नहीं बनते तो हुआ an exception यहां पर अभी आपको पहले rule में कुछ ऐसे common nouns बताएंगे जिन का plural नहीं बनता है जो uncountable माने जाते हैं और अगर plural नहीं बनता है तो याणि उसमें एस नहीं लगेगा और उसके साथ कभी जी आपकी plural verb नहीं है कैसे जी जैसे एक example में आप और लिखना हम आप उसमें जाने के लिए एक sentence लिखा है information is available दूसरा लिखा है informations are available तो आप बता सकता है कि कौन सा सही है देखिए इस जो तीन sentence लिखे है ये थाड़ वाला पर लिखें तो ये रॉंग है क्यों क्यों क्योंकि information singular होता है तो उसके साथ plural बन देखिए second भी रॉंग है क्योंकि information है तो ये common noun बट एक ऐसा common noun है जिसका plural नहीं बनता है सही है आपका first यानि information is available तो इस तरह के question ऐसे common nouns जिनका plural बनता ही नहीं है यानि जो हमेशा बिना S या E S के रिखिया जाएंगे और जिनके साथ वबर चुकि plural नहीं बनता तो uncountable हो इसलिए उनके साथ वाभ उमेश आती है singular तो यहां पर हम देखेंगे वो common nouns जिनका कभी plural नहीं बनता है यह example आप देखेंगे information उनहीं nouns में से एक तो यहां पर आपके लिए वो सारे common nouns लिखे जाएंगे जो plural नहीं बनते जिनके बाद में कभी S या E S नहीं लगता और जिनके साथ कभी plural वब नहीं है पर में लिखे रहा हूं वब भर में लिखे रहा हूं Some common nouns विजार उन्काउंटिबल नाउंड इस चीज से आप समझ जाएंगे उन्काउंटिबल नाउं मतलब उनमें ऐसे यह नहीं लएगा और उनके साथ प्लूरल बोल नहीं आएगी अब वो कौन-कौन से नाउंड होते हैं जो आपके पेपर में स्पेशली पूछे जाते हैं तो आप उन्काउंड दीजिए और इन्हें आप नोट भी करिए इन्फॉमेशन उनमें से एक है इसका मतलबता है सूचना सीनरी किसी वेतरश को या सीन को सीनरी बोलते हैं इसका भी प्लूरल नहीं बनता मैक्समम यह एक्जामस में दिया जाता है सीनरी इसलिए लिखके पड़ कि रूल है कि सीनरी का प्लूरल बनता ही नहीं उसे इस केडिगरी में रखा गया है इस वज़े से यह सीनरी ही रहता इसी तरह पोईट्री कविता पोईट्री अपसर वेपर में लिखका दिया यह लेकिन आपको जहां भी पोईट्री इस लिखा दिखे वो गलत है क्यों भी पोईट्री का प्लूरल बनता ही फर्नीचर फर्नीचर मतलब लगड़ी का यह पूर सी वे सारा समान तो फर्नीचर होता ही नहीं बोला देगें फोड़ा सा इस पीकी इंगलिश इस रिटर इंगलिश से अलग है आपने सुन ना होगा लोग इमुझे लोग बोल देते हैं बट वह सही तरीका नहीं है ग्रामिटिकली जब हुन सही इंगलिश लिख रहे हैं तो फर्नीचर ही लिखा जाता है उसमें कभी ऐसे यह नहीं लगता है क्यों क्यों क्योंकि फर्नीचर एक ऐसा कॉमान नहीं होता है उसके डिगरी में रखता गया है जो अनकाउंटिबल मना जाता है फिर इसी तरह मतलब होता है बोरियर इसतर या समान बैगेज भी नहीं होता है इसके अलावा इसके अलावा रबिश, रबिश का मतलब ही कुड़ा ये कचरा होता है, इसका भी दूरल ही मनता है, इसके रावा जूरी, जूरी इस बोला है, जरूर जाता होगा बड्रिमटिकली, आपके पेपर में कहीं जूरी इस लिखा मेले तो गलग है क्योंकि जूरी का जूमें बनता है जूरी मेशा इस्ञी mesma मेरे रहता है इसके अलावा जो आप निये ध्यान दिए कि यहाना जो भी नाउन अपलिक रहे हो वो common नाउन तो वैसे लिए कभी plural नहीं बनता है इसके अलावा कुछ और हैं जो पूशे जा सकते हैं जैसे pottery, pottery का मतबब होता है वर्तन मैंने की art इसके अलावा stationary, stationary का मतबब होता है office का समा, stationary भी नहीं होता है वेका यह वर्ड stationary ही लिखा जाता है तो यह बहु सारे नाउन है basically जिनका कभी भी plural नहीं बनता है वो maximum आप हर paper में देख सकते हैं हर दूसरी फिसरे paper में scenery, appointments, information, furniture, luggage ज़रूर भूसारा का तो स्टाइटी में जो दिखे रहे हैं यह आपके लिए काफी इंपोर्ट है तो आप इंका ध्यान रखिए अब यह क्या rule फॉलो करते हैं means इन में कभी S, C, I, E, S नहीं लएगा, प्लूरल ही बनेगा और इनके साथ जो वर्ब आए कि वह हमेशा क्या होगी अगर यह इसी form में दिखे तो वह हमेशा similar हो तीसरी चीज़ आपने देखा था कि मैंने बताया था कि जो countable noun होते हैं अगर वो similar form में आएंगे तो जरूर के तरह ही हुज होते हैं इसलिए इन के पहले ए-एं भी नहीं आएगा तीन बाते ना इन के प्लूरल बनेगा ना इन से पहले ए-एं आएगा और ना ही इन के बाद प्लूरल बब आएगा यानि वर्ड हमेशा similar आएगा तो यह वो ना उस थे जो हमेशा similar form में ही व्यूजर पर है कुछ एक चीज़ है जैसे बता देपाँ इससे पहले अकर यह ऐसे कुछ लिख दिया है जैसे लिखिए एक सेंटेंस लिखा है अब पीस आफ इंपोमेशन इस यह रवे और अभी जो आपने लिखा ताब उसेंटेंस था information is available और एक और सेंटेंस अगा में लिखा हूँ pieces of information is यार अवे जो बलतेंस नो इस यह sentence को और यह पहले देख चुकिया अगर इन्फॉमेशन जैसे नाउन से पहले या ऐसे और भी कुछ नाउन होते हैं, एडवाइस, प्रेड, इनसे पहले आप पीस ओप लगा दिया, दीए, यहाँ पर मत्ब है इन्फॉमेशन अवेलबिल है, बट यहाँ निकल ला है, एक इन्फॉमेशन अवेलबिल है, तो जरूरत पढ़ने पर इन्हें एक बोला जा सकता है बड़ उसके लिए सिर्फ ए-n लगाने इसकाम नहीं चलता है उसके लिए हमें लगाना पढ़ता है फ्रेज आवा पी स्वाफ चुकि तब भी वो एक ही है इसके साथ वा तब भी आपकी आएगी सिल्ला एक्जामपल यहां पर यह तो मैनी तो लगा दी सकते इससे पहले तू-3-4 भी नहीं लगा सकते क्योंकि इन्फॉर्मेशन माना उन्काउड़ बना जाता है इसलिए जो फ्रेज यहां पर सिल्ला फॉर्म में लगा था यह फ्रेज है पर यह सिल्लर का मीनिंग दे रहा है उसी सिल्ला फ्रेज को हमने के रहे हैं, प्लॉर्म मेनिंग में कनट कर गया तो अब पीस अउफ बन गया पीसस अथ पीसे अड़र। अब सीाफ मतला अगर इन्द में से जों नाव भी आपने लिख्खे इस से पहले कोई ऐसा फ्रेश लिख दिया जाया है जो प्लॉरल मीनिंग दे रहा मतलब वर्वा आपकी प्लूरल आ सकती है, यह एक exceptional case है, जहां पर जहां इन से पहले pieces और या items और ऐसा कुछ लिखा हो, तो वहां पर इन से पहले जो है, यह लग सकता है और आगे प्लूरल प्लूरल आ सकता है, तो अगर इस चीज़ को मैं सुप्राइज करूँ, इस सारे नाउं जो आपने लिखे, उन में कभी S.A.E.S. नहीं लगता, कभी भी नहीं लगता है, यह उनका plural कभी नहीं लगता है, नॉर्मली अगर वो यूज हुए है, एक वर्ड में तो उनके साथ कभी plural बब नहीं आएगी, यह विशा similar बब आएगी, इसरी चीज़, जरूरत पढ़ने पर एक बत प्रेट, पीस ओफ इंफॉमेशन, पीस ओफ एडवाईस, अला पीस ओफ रेड़ोटी, या अगर इनको plural form में दिखाना है, हमें कई या बहुत सारे कार्स निकालना है, तो इससे पहले आप पीस ओफ कि जिएगा, पीसे ओफ लगाया जा सकता है, तब इनके साथ बब आपक इससे पहले टू, ट्री, फॉर भी यूज हो सकता है, देखिएगा, टू पीसेज ओफ, ट्री पीसेज ओफ, या मैनी पीसेज ओफ, मतलब जैसे ही हमने इससे पहले फ्रेज लगा दिया पीसेज ओफ, तो टू, ट्री, मैनी यहां कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अब ये टू इसे पहले कोई ऐसा फ्रेज लिखा हो, सबसे आदा पीस से दो भी पूछा जाता है, कोई ऐसा फ्रेज लिखा हो जो प्लूरल में कुछ, जो प्लूरल मीनिंग दे रहा है तो फ्रेंड्स, यह चीज थी नाउन की बेसिक, अभी बहुत सी चीज़े हैं नाउन में जो आपसे में शेयर करनी है, यह तो एक बेसिक सरूल था, इसे आप देखिये समय जी, सबूर आप बढ़े बार बार देखिये, नोट डाउन करिये, और इस से रिलेटेट अब कियेस आपके लिए काफी बनेपिशिया हो, thank you very much and wish you all the very best.